दोस्तों, यदि आपका बैंक अकाउंट SBI यानी कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में है और आप SBI के mobile banking app YONO SBI का mpin यानी कि लॉगिन पिन, साथ ही आप यूजर आईडी और लॉगिन password भूल गए हैं तो किस तरीका से आप लोग दोबारा से mpin बनाएंगे, इसके अलावा यूजर आईडी किस तरीका से मालूम करेंगे, साथ ही लॉगिन password कैसे बनाएंगे, आज की इस वीडियो में आपको हम डिटेल में बताने वाले हैं। आप लोग वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, लाइक करना मत भूलिएगा।
दोस्तों, हमने yono sbi को ओपन कर लिया है। ओपन करने के बाद लॉगिन पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देखिए लॉगिन करने के लिए mpin मांगा जा रहा है। यदि आप अपना mpin भूल गए हैं या फिर आप यहाँ पर यूजर आईडी पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देखिए यूजर नेम और password मांगा जा रहा है। तो आप यहाँ पर यूजर नेम और password भी भूल गए हैं तो आप किस तरीका से yono sbi में लॉगिन करेंगे, चलिए आपको हम डिटेल में दिखाते हैं। यहाँ पर mpin सेट करने के लिए सबसे पहले आप अपना यूजर नेम मालूम करना होगा, उसके बाद आपको लॉगिन password बनाना पड़ेगा, उसके बाद ही आप yono sbi में लॉगिन कर पाएंगे। इसके लिए आप मोबाइल में गूगल या फिर क्रोम को ओपन कर लीजिए। इसके बाद आप यहाँ पर टाइप करेंगे sbi नेट बैंकिंग। आप यहाँ पर जैसे ही सर्च करेंगे sbi नेट बैंकिंग, यहाँ पर देखिए आ जाएगा State Bank of India personal banking. आप इस पर क्लिक कर लेंगे। अब आपको इस तरीका से ओपन हो जाएगा। आप यहाँ पर कंटिन्यू टू लॉगिन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आप नीचे स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है forget user name login password, आप इस पर क्लिक कर लेंगे। इसके बाद आपको इस तरीका से ओपन हो जाएगा। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है फॉरगेट माय लॉगिन password, आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर सबसे पहले आपको अपना यूजर नेम मालूम करना है। तो यहाँ पर देखिए लिखा है फॉरगेट यूजर नेम, आप इसको सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए डिटेल फिलअप करने के लिए आ गया है, तो यहाँ पर आपको डिटेल फिलअप करना होगा। सबसे पहला यहाँ पर है सीआईएफ नंबर, तो आप इस बॉक्स में अपना सीआईएफ नंबर फिलअप करेंगे। सीआईएफ नंबर आपके पासबुक पर लिखा हुआ रहता है या फिर आप बैंक अकाउंट का स्टेटमेंट लेंगे तो वहाँ पर भी आपको सीआईएफ नंबर लिखा हुआ रहता है। चलिए इसके बाद यहाँ पर देखिए लिखा है कंट्री, तो आप यहाँ पर सेलेक्ट कंट्री पर क्लिक करेंगे और यहाँ से आपको इंडिया सेलेक्ट कर लेना है। चलिए सेलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद आपके बैंक अकाउंट के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक है, मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है, आप इस बॉक्स में अपना मोबाइल नंबर फिलअप करेंगे। इसके बाद यहाँ पर देखिए कोड दिया गया है, इस कोड को आप इस बॉक्स में फिलअप करेंगे। चलिए हम डिटेल फिलअप कर लेते हैं। यहाँ पर डिटेल फिलअप करने के बाद सबमिट पे क्लिक करेंगे। अब आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा। यहाँ पर देखिए ओटीपी आ चुका है, तो जो भी आपको ओटीपी आया है आप यहाँ पर ओटीपी को फिलअप करेंगे। यहाँ पर ओटीपी फिलअप करने के बाद कंफर्म पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए जो भी आपका यूजर नेम है यहाँ पर वह शो करेगा। इसके अलावा आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर भी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की तरफ से यूजर नेम सेंड किया गया होगा, तो आपका जो भी यूजर नेम है आप इसे नोट कर लेंगे। चलिए अब यहाँ पर आपको बैक हो जाना है और फिर से आपको इसी पेज पर आ जाना है। इसके बाद आप नीचे स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है forget user name login password, आपको इस पर क्लिक कर लेना है। चलिए इसको हम थोड़ा जूम कर लेते हैं। इसके बाद यहाँ पर देखिए लिखा है फॉरगेट माय लॉगिन password, आप इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आप लोग दो तरीका से लॉगिन password बना सकते हैं। सबसे पहला तरीका है कि आप लोग घर बैठे लॉगिन password बना सकते हैं। इसके अलावा दूसरा तरीका है आपका जो भी sbi के ब्रांच में अकाउंट है, आप sbi के ब्रांच में जाकर के भी लॉगिन password बना सकते हैं। यदि आप sbi के ब्रांच में जाकर के लॉगिन password बनाना चाहते हैं तो यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है set login password for request approved by branch, आप इसको सेलेक्ट कर लेंगे। लेकिन यदि आप घर बैठे लॉगिन password बनाना चाहते हैं तो यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है फॉरगेट माय लॉगिन password, आप इसको सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद आप यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको डिटेल फिलअप करना होगा, जैसे कि यहाँ पर सबसे पहला है यूजर नेम, तो जो भी आपका यूजर नेम है आप इस बॉक्स में अपना यूजर नेम फिलअप करेंगे। इसके बाद यहाँ पर अकाउंट नंबर, तो जो भी आपका स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का अकाउंट नंबर है आप इस बॉक्स में अपना अकाउंट नंबर फिलअप करेंगे। इसके बाद यहाँ पर है कंट्री, तो आप यहाँ पर सेलेक्ट कंट्री पर क्लिक करेंगे और यहाँ से आप इंडिया को सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर देखिए इंडिया लिखा हुआ है, आप इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर देखिए लिखा है मोबाइल नंबर, तो आप यहाँ पर इस बॉक्स में अपना मोबाइल नंबर फिलअप करेंगे। चलिए इसके बाद यहाँ पर देखिए लिखा है डेट ऑफ बर्थ, तो आप इस बॉक्स में अपना date of birth fill up करेंगे। ध्यान रहे कि डेट ऑफ बर्थ में आप पूरा पूरा डेट, मंथ और ईयर फिलअप करेंगे। जैसे कि आपका डेट ऑफ बर्थ एक एक उन्नीस सौ नब्बे है तो आप इस तरीका से फिलअप करेंगे। जैसे मैं आपको बता रहा हूँ एक एक इस तरह से उन्नीस सौ नब्बे इस तरीका से फिलअप करेंगे। इसके बाद जो भी यहाँ पर कोड दिया गया है आप इस कोड को आप इस बॉक्स में फिलअप करेंगे। चलिए हम यहाँ पर डिटेल फिलअप कर लेते हैं। यहाँ पर डिटेल फिलअप करने के बाद सबमिट पे क्लिक करेंगे। अब आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आया होगा तो आप इस बॉक्स में ओटीपी को फिलअप करेंगे। यहाँ पर ओटीपी को फिलअप करने के बाद कंफर्म पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए लॉगिन password सेट करने के लिए आ गया है, तो आप यहाँ पर तीन तरीका से लॉगिन password बना सकते हैं। सबसे पहला यहाँ पर है यूजिंग एटीएम कार्ड डिटेल। यदि आपके पास sbi का एटीएम कार्ड है आप इसको सेलेक्ट करके लॉगिन password बना सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर दूसरा ऑप्शन दिया हुआ है यूजिंग प्रोफाइल password. यदि आपको अपने नेट बैंकिंग का प्रोफाइल password मालूम है तो आप इसको सेलेक्ट करके भी लॉगिन password बना सकते हैं। लेकिन यदि आपके पास ना तो एटीएम कार्ड है और ना ही आपको अपना नेट बैंकिंग का प्रोफाइल password मालूम है तो यहाँ पर लॉगिन password बनाने का तीसरा तरीका है reset your login password with branch activation. तो आप ब्रांच में जाकर के भी लॉगिन password बना सकते हैं। चलिए हम यहाँ पर आपको घर बैठे लॉगिन password बनाने के लिए बताने वाले हैं, तो हम यहाँ पर सेलेक्ट कर लेते हैं यूजिंग एटीएम कार्ड डिटेल्स। इसके बाद आप यहाँ पर सबमिट पे क्लिक करेंगे। अब जो भी आपके बैंक अकाउंट के साथ एटीएम कार्ड लिंक है यहाँ पर वह शो करेगा और एटीएम कार्ड का पहला चार अक्षर, इसके अलावा लास्ट का चार अक्षर यहाँ पे शो करता है। साथ ही यहाँ पे आपका नाम, इसके अलावा यहाँ पर देखिए लिखा है कार्ड टाइप में एक्टिव, यानी कि आपका एटीएम कार्ड एक्टिव है। इसके बाद आप यहाँ पर इस बॉक्स में टिक कर लेंगे। इसके बाद आप यहाँ पर कंफर्म पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको डिटेल फिलअप करने के लिए आ जाएगा। तो यहाँ पर सबसे पहला है कार्ड होल्डर नेम, तो यहाँ पे आप अपना नाम फिलअप करेंगे। इसके बाद यहाँ पर एक्सपायरी डेट, तो जो भी एटीएम कार्ड पर एक्सपायरी मंथ और ईयर लिखा हुआ है आप यहाँ पर फिलअप करेंगे। ध्यान रहे कि आप यहाँ पर ईयर में पूरा पूरा ईयर फिलअप करेंगे। इसके बाद यहाँ पर है पिन, तो जो भी एटीएम कार्ड का पिन है आप यहाँ पर अपना एटीएम पिन फिलअप करेंगे। एटीएम पिन मतलब जो एटीएम पिन के माध्यम से आप लोग किसी भी एटीएम मशीन में जाकर के एटीएम कार्ड से पैसा निकालते हैं, वह एटीएम पिन आपको यहाँ पर फिलअप करना है।
इसके बाद आप नीचे स्क्रॉल करेंगे। इसके बाद यहाँ पर जो भी कोड दिया गया है इस कोड को आप यहाँ पर फिलअप करेंगे। चलिए हम यहाँ पर डिटेल फिलअप कर लेते हैं। यहाँ पर डिटेल फिलअप करने के बाद प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए लॉगिन पासवर्ड सेट करने के लिए आ गया है, तो जो भी आप लॉगिन पासवर्ड रखना चाहते हैं आप यहाँ पर बना लेंगे, लेकिन ध्यान रखेंगे कि लॉगिन पासवर्ड आपको मिनिमम एट कैरेक्टर का और मैक्सिमम ट्वेंटी कैरेक्टर का रखना है। इसके अलावा लॉगिन पासवर्ड में आपको कैपिटल लेटर, स्मॉल लेटर, इसके अलावा स्पेशल कैरेक्टर, साथ ही नंबर को शामिल करना है। यदि आपको समझ में नहीं आता कि हम लॉगिन पासवर्ड किस तरीका से बनाएं तो आप स्क्रीन पर दिए गए अनुसार से लॉगिन पासवर्ड अपना बना सकते हैं। चलिए अब यहाँ पर हम अपना लॉगिन पासवर्ड बना लेते हैं। जो भी आपने यहाँ पर लॉगिन पासवर्ड बनाया है नीचे भी आपको login password same to same type कर लेना है। यहाँ पर पासवर्ड सेट करने के बाद सबमिट पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए आ गया है your login password has been reset successfully, यानी कि आपने जो यहाँ पर लॉगिन पासवर्ड बनाया है वह लॉगिन पासवर्ड बन चुका है। अब आप लोग yono sbi में लॉगिन कर सकते हैं। चलिए अब आपको हम यहाँ पर yono sbi में लॉगिन करके दिखाते हैं। yono sbi को ओपन कर लिया है। ओपन करने के बाद अब लॉगिन पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर mpin के माध्यम से लॉगिन करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पर यूजर आईडी और पासवर्ड के माध्यम से लॉगिन करना होगा। उसके बाद ही आप mpin सेट कर पाएंगे। सबसे पहले आपको यहाँ पर यूजर आईडी पे क्लिक करना है। अब जो भी आपका यूजर नेम है आप यहाँ पे अपना यूजर नेम फिलअप करेंगे। इसके बाद जो भी आपने लॉगिन पासवर्ड बनाया है यहाँ पर लॉगिन पासवर्ड फिलअप करेंगे। इसके बाद आप यहाँ पर लॉगिन पर क्लिक करेंगे। अब दोस्तों देख सकते हैं हम yono sbi में लॉगिन हो चुके हैं। यहाँ पर देखिए थ्री डॉट दिया गया है, आप इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आप यहाँ पर सर्विस रिक्वेस्ट पे क्लिक कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर देखिए लिखा है सेटिंग्स, आप इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए आ गया है सेट mpin, तो आप यहाँ पर सेट mpin पर क्लिक कर लेंगे। अब आपको इस तरीका से आ जाएगा, आप नीचे स्क्रॉल कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देख सकते हैं mpin सेट करने के लिए आ गया है, तो जो भी आप mpin रखना चाहते हैं आप यहाँ पे छह अक्षर का mpin बना लेंगे। ध्यान रहे कि आप यहाँ पर जो भी mpin बनाएंगे आप इसी mpin के माध्यम से yono sbi में लॉगिन कर पाएंगे। जो भी आपने यहाँ पर mpin बनाया है नीचे भी आपको same to same mpin type कर लेना है। इसके बाद आप यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। अब आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा। यहाँ देखिए मेरे पास ओटीपी आ चुका है। जो भी आपको ओटीपी आया है आप यहाँ पर ओटीपी को फिलअप करेंगे। यहाँ पर ओटीपी टाइप करने के बाद नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए आ गया है you have successfully created your MPIN, यानी कि आपने जो यहाँ पर mpin बनाया है वह mpin बन चुका है। अब आप लोग mpin के माध्यम से yono sbi में लॉगिन कर सकते हैं। चलिए ओके पर क्लिक कर लेते हैं। अब दोस्तों आपने जो भी छः अक्षर का mpin बनाया है यहाँ पर वह mpin फिलअप करके yono sbi में लॉगिन कर सकते हैं।
या फिर आप यहाँ पर यूजर आईडी के माध्यम से भी लॉगिन कर सकते हैं। जो भी आपका यूजर नेम है आप यहाँ पर यूजर नेम और जो आपने लॉगिन पासवर्ड बनाया है यहाँ पर लॉगिन पासवर्ड फिलअप करके लॉगिन पर क्लिक करके आसानी से yono sbi में लॉगिन कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीका से आप लोग yono sbi के यदि mpin भूल गए हैं, साथ ही यूजर नेम और पासवर्ड भूल गए हैं तो आसानी से बना सकते हैं। मैंने आपको डिटेल में बता दिया है। यदि आपके मन में कोई भी सवाल है तो comment करना मत भूलिए, साथ ही वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। फिर मिलता अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।